चलिए क्वेश्चन में क्या कहता है, Y own a house in Delhi, Delhi में घर है, हुज म्युनिसिपल वैल्यू यानी एमवी दे रखा है, फेयर रेंट यानी आस पड़ोस का, ड्यूरिंग द प्रीवियस ईयर 20-21 हाउस रिमेन वेकेंट, कुछ दिनों तक सर खाली रहा, 1/4/2020 से लेके 30/6/2020 तक, इट वाज लेट आउट 1/7 से कर दिया मिस्टर ए को, for residential purpose monthly rent इतने का होगा। और कहता है वाई, ये थोड़ा सा मिसप्रिंट हो गया, ये इधर शिफ्ट हो गया, ये एग्जाम में आया हुआ क्वेश्चन है 2009 में। Y incurred following expense in respect property during the previous year, कुछ खर्चे उसके हुए हैं। कहता है म्युनिसिपल यानी साधारण सा अभी तक मुझे पता चल रहा है सर एक ही घर की बात कर रहा है, तो एक घर का तो हम फटाफट से फॉर्मेट बना ही लेते हैं, एक घर में कोई दिक्कत थोड़ी ना है। बस आप कैलकुलेटर हर बच्चों के पास होना चाहिए, इतना ध्यान रखिएगा, हर एक बच्चों के पास कैलकुलेटर हो, सो that मैं आपको, और कुछ बच्चे नए जो ज्वाइन हुए हैं क्योंकि डेली बच्चे एनरोल होते हैं तो वो कंफ्यूज होते हैं सर कि हमें कुछ समझ में क्यों नहीं आ रहा। उन बच्चों को एक ही बात कहूँगा कि आप इस चैप्टर में तभी आगे कंटिन्यू कर सकते हैं जबकि आप बेसिक कॉन्सेप्ट कर लें। ऊपर क्या लिखेंगे हम, income from IHP for mister Y. तो जो बच्चे नए ज्वाइन हुए हैं उनको पहले बेसिक कंसेप्ट करना होगा और बेसिक कंसेप्ट के साथ साथ फिर ये house property स्टार्टिंग से करेंगे तब समझ में आएगा। House property का चैप्टर एंडिंग में चल रहा है, ठीक है। चलिए सर, सवाल में कहता है सर हम आपको एमवी दे रहे हैं, एमवी दिया जा रहा है सर, एमवी कितने का दिया जा रहा है, 60,000। सवाल में कहता है हम आपको एफआर दे रहे हैं, एफआर कितने का दिया जा रहा है, 70,000। सवाल में एसआर का डिस्कशन कहीं नहीं है तो नॉट एप्लीकेबल, नील नहीं लिखना। एफआर मतलब फेयर रेंट। तो सर यहाँ पे एक्सपेक्टेड रेंट बन जाएगा हमारा। देखो कितना आसान सवाल है, आप फटाफट से बता दोगे सर एक्सपेक्टेड रेंट बनेगा 70,000। अब बात करते हैं ए ट्रिपल आर।
देखो 10-10 मिनट के सवाल होते हैं, 10 मिनट से कम भी टाइम लगता है इनफैक्ट, और 10 नंबर का सवाल आता है house property. तो एग्जाम में जब क्वेश्चन आता है तो हमें कौन सा करना चाहिए, तो मैं बच्चों को हर बार बोलता हूँ भैया house property का सवाल हमेशा से आसान आता है, फटाफट निपटा लो करके मार्क्स स्कोर कर लोगे जल्दी से। सैलरी के सवाल में लेंदी पड़ता है, आपने देखा भी पिछली बार कितने सारे क्वेश्चंस किए, उसमें टाइम टेकिंग है, सो दैट पहले आप इसको निपटा लो। कहता है म्युनिसिपल टैक्स पेड किया है, ठीक है सर, थ्रू ड्यू वर पच्चीस हजार। कहता है म्युनिसिपल टैक्स अठारह हजार रुपए और ड्यू अभी पच्चीस है, तो भैया जो पेड किया। रिपेयर किसी काम का नहीं सर, फायर इंश्योरेंस प्रीमियम किसी काम का नहीं, इन सब के बदले कुछ मिलता है हमें तीस परसेंट, ये किसी काम का। देख रहे हो एग्जामिनर किस तरीके से इसमें फालतू फालतू के पॉइंट डाल रहा है, ये भी किसी काम का नहीं। नीचे कहता है लोन वगैरह लिया है, उस लोन का रीपेमेंट वीपेमेंट की बात कर रहा है। कहता है सर घर हमारा ना अप्रैल से लेके तीस छह तक खाली था, उसके बाद पिछहत्तर सौ रुपए किराए पे चढ़ा। तो सीधी सीधी सी बात है सर, पिछहत्तर सौ रुपए किराए पे चढ़ा तो कितने महीने किराए पे रहा आपका? पूरे पूरे नाइन मंथ। तो नाइन से अगर हम इसे मल्टीप्लाई कर दे तो कितना आता है बता? हाँ फर्स्ट एक सेकंड, ओके हाँ जी, थोड़ा वॉइस कट हो गया था एक थोड़ा सा। आवाज हर किसी को आ रही है बता दीजिए, वॉइस हर किसी के पास प्रॉपर है कि नहीं है ये भी मुझे बता दे फटाफट से, क्योंकि मैंने बीच में वॉइस कट कर दिया था थोड़ा सा। यस आ रही है, बस दो मिनट दीजिए सवाल के बीच में।
यस सर, ठीक है, डन। मैं बात कर रहा था सर इसको मल्टीप्लाई करने की, मल्टीप्लाई करके बच्चों ने जवाब दिया सर सड़सठ हजार पाँच सौ। अब यहाँ पे सबसे बड़ी समस्या हायर ले या लोअर, तो मैंने बताया था कि इमेजिनरी मानो बारह महीने किराए पे हो, तो अगर पिछहत्तर सौ रुपए के हिसाब से बारह महीने किराए पे हो तो कितना बनता है, क्या सत्तर हजार से ज्यादा बन रहा है? यानी हम झूठ नहीं बोल रहे हैं। तो इसका मतलब अब लोअर लिया जाएगा, यानी सिंपल से बहुत सिंपल बात है सर, जो जीएबी ले लो ना आप, वो जीएबी ले लो आप, समझ में आई बात आपको सर? माइनस एमटी कर दो, म्युनिसिपल टैक्स अठारह हजार माइनस करेंगे सर, क्यों म्युनिसिपल टैक्स अठारह क्यों, दूसरा भी तो वो ड्यू है, माइनस करेंगे जीएवी आ जाएगा। कितना आसान सवाल है, कितने माइनस कर देंगे ट्वेंटी फोर और माइनस कर देंगे ट्वेंटी फोर इन केस अगर है हमारे पास तो। तो सर यहाँ पे क्या आता है बताओ, ट्वेंटी फोर ए चौदह हजार आठ सौ पचास। तो देखो कैलकुलेटर आपके पास है तो कोई डरने की जरूरत नहीं है कि एग्जाम में बड़ा कैलकुलेशन आ जाए छोटा आ जाए। आपके लिए फटाफट से क्या करें, आपके लिए प्री कंस्ट्रक्शन पीरियड और इंटरेस्ट जो सबसे बड़ी टेंशन लगती है बच्चों को, लेकिन है नहीं। कहता है ही टुक अ लोन, क्वेश्चन में क्या कहता है, ही टुक अ लोन, उसने लोन लिया कितने का, पाँच लाख रुपए का, दस प्रतिशत, एक चार दो हजार पंद्रह, यानी सर एक चार दो हजार पंद्रह को उसने लोन ले लिया है। सर एक चार दो हजार पंद्रह को लोन कितने का लिया है सर? सर इसने जो लोन लिया है ना वो लिया है कितने का, पाँच लाख का, और वो भी at the rate of ten percent, कोई बात नहीं। एंड हाउस वॉज कंप्लीटेड इकतीस तीन दो हजार सत्रह, घर सॉरी इकतीस सात दो हजार सत्रह, तो बट ऑब्वियस सी बात है जैसे ही मेरा घर कंप्लीट हुआ होगा इकतीस सात दो हजार सत्रह में, तो दो हजार सत्रह में यानी हमारा ये ईयर बनता है दो हजार सत्रह और अठारह, तो दो हजार सत्रह अठारह जो हमारा साल रहा होगा उसके अंदर तो मैंने क्लेम कर लिया होगा ट्वेंटी फोर बी का डिडक्शन का, तो हमें इससे पहले वाले ईयर को क्या मानना है, प्री कंस्ट्रक्शन पीरियड। चलिए आगे क्या कहता है, ही टुक फर्दर लोन एक लाख का ग्यारह percent interest to make further addition house एक एक दो हजार अठारह। सर इसने तो एक और लोन ले लिया, एक लोन से तो निपट नहीं रहे थे, इसने दूसरा लोन भी ले लिया। लोन नंबर टू कब लिया इसने लोन? सर लोन लिया इसने एक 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 दो हजार फॉर द कंस्ट्रक्शन ऑफ, किसके लिए लिया, अनदर हाउस के लिए लिया सर।
इसने लोन ले लिया अनदर हाउस के लिए, और कितने रुपए का बोला गया सर? एक लाख रुपए का इसने लोन ले लिया, और वो भी एट द रेट, अब इस बार महँगा ले लिया। To make further addition house, none of the loan repaid, अभी तक कोई घर हमारा रीपे नहीं हुआ है। Compute income under the head of house property. तो मैंने कहा था लोन कितना भी ले लो आप, सब इंटरेस्ट आपको अलाउड है, चाहे दो लोन लो चाहे चार लोन लो, उसका ब्याज अलाउड है, पेनल्टी वगैरह अलाउड नहीं है। तो हम पहले पहले वाले से निपट लेते हैं। कौन बच्चा बताएगा कि यहाँ से यहाँ तक, यानी सर यहाँ से यहाँ तक एक डेट लिख देते हैं आपके लिए सर, इकतीस तीन दो हजार सत्रह, ये कितने महीने हो जाते हैं? पूरे चौबीस महीने, यानी सर पीसीपी हो गए आपके चौबीस मंथ। अब बात करते हैं लोन रीपेमेंट नहीं किया, हमें काम काज कब के लिए करना है? इक्कीस बाईस के लिए करना है सर। इक्कीस बाईस असेसमेंट ईयर है, यानी पीवाई हमारा क्या होगा? बीस और इक्कीस। मैंने नए टेन ईयर जल्दी में बनाया तो कैपिटल गेन के अंदर सारे डेट चेंज कर दिए, बस इसमें नहीं किया। मैंने सोचा अभी तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा क्योंकि इसमें कैलकुलेशन का कोई फर्क नहीं पड़ता, इसलिए आपको सारे सवालों में इक्कीस बाईस देखने को मिलेगा। अब बीस इक्कीस के लिए बनाना है तो सर बीस इक्कीस हमारा कौन सा ईयर माना जाएगा? हमें एक बात यह भी चेक करना है कि सत्रह अठारह को हमने क्लेम लिया, सत्रह अठारह से हमें पीसीपी का डिडक्शन आगे कितने सालों तक मिल रहा है? तो सत्रह अठारह के बाद अठारह उन्नीस, एक सत्रह अठारह में मिलेगा, एक अठारह उन्नीस में और एक बीस इक्कीस। मतलब है हमारे पास यहाँ पे पीसीपी, पीसीबी जो हमारा है प्री कंस्ट्रक्शन पीरियड वाला भी मिलने वाला है ब्याज, और करंट ईयर वाला भी ब्याज डिडक्शन के लिए अवेलेबल होगा। तो सर पीसीपी का इंटरेस्ट निकाल दें, ये लीजिए आपके लिए मैं निकाल देता हूँ पीसीपी का, इसको थोड़ा सा नीचे करके आपके लिए पीसीपी का इंटरेस्ट निकालें तो ये आएगा सर पचास हजार पांच लाख गुणा में दस परसेंट इंटू में चौबीस डिवाइडेड बाय ट्वेल्व इंटू में वन बाय फाइव। तो क्या आ गया जल्दी जल्दी बता दीजिए। बीस हजार प्री कंस्ट्रक्शन पीरियड और करंट ईयर का सर निकालोगे तो पांच लाख का सर करंट ईयर का दस परसेंट निकालते हो तो करंट ईयर का कितना आएगा? पहले ये बात समझिए सर, ये एक लोन का हिसाब किताब खत्म किया, एक लोन से हमारा इंटरेस्ट कितना बन रहा है ट्वेंटी फोर बी में सर बीस हजार और पचास हजार, सत्तर हजार। सवाल समझ में आया सत्तर हजार कैसे? बीस हजार प्री कंस्ट्रक्शन पीरियड वाला और पचास हजार रुपए आपका करंट ईयर का, क्योंकि क्वेश्चन में लाइन दे देता है none of the loan repaid, और मैंने वैसे ही बोला ये लाइन नहीं देता तो क्या मानोगे कोई लोन रीपेमेंट नहीं हुआ है सर। अब दूसरे लोन का हिसाब किताब, एक 18 में घर कंप्लीट वगैरह हुआ नहीं कुछ, यहाँ पे तो पीसीपी का कोई कॉन्सेप्ट लग नहीं रहा, क्योंकि 2018 में कहता है ही टुक अ फर्दर लोन एक लाख रुपए 11% interest to make further addition in the house. House बन चुका है, हाउस के अंदर कुछ एडिशन के लिए, तो इस वाले कॉन्सेप्ट में क्या प्री कंस्ट्रक्शन पीरियड का कोई सवाल खड़ा होगा? मैं जाऊंगा रिटर्न फाइल करने के लिए सरकार के पास, सरकार बोलेगा भैया रिटर्न फाइल कर रहा है, घर है क्या? मैंने बोला घर है, बस एक दो दीवार डलवा रहे हैं, चेक, चेक कर सकते हो, तो मुझे तो हर साल डिडक्शन मिलेगा। यानी सर यहाँ पे पीसीपी वाला कॉन्सेप्ट नहीं आएगा, यहाँ पे सिर्फ कौन सा आएगा, करंट। और करंट ईयर का अगर देखा जाए एक लाख रुपए पे कितने परसेंट, ग्यारह परसेंट का ब्याज है, तो कितने आ जाएंगे? तो सर ग्यारह हजार और जोड़ दें तो कितना ब्याज आ गया? क्या इक्यासी हजार रुपए माइनस कर सकते हैं सर? माइनस कर सकते हैं, तो आपका आईएचपी आ जाता है यहाँ पे, माइनस करके फटाफट से जवाब दे दीजिए, सवाल हो जाता है खत्म। कितने? थ्री फाइव। ये सर लॉस है, लॉस फ्रॉम house property. बच्चों ने जवाब भी दे दिया, लॉस फ्रॉम house property. किसी को दिक्कत, किसी को कोई परेशानी? मेरा देखो मेन पर्पस ये जीएबी लोअर हायर ये तो आप सीख चुके हो, मेजर क्या है, फोकस्ड आपका इंटरेस्ट पे करना। अगर जहां इंटरेस्ट आए तो चैप्टर में कुछ बचता ही नहीं फिर तो। क्लियर? किसी बच्चे को डाउट? जितने बच्चे लाइव में किसी को डाउट? अदिति का बिल्कुल सही जवाब, हर्षित का भी सही जवाब, राम नारायण का भी सही जवाब, निधि का भी सही जवाब। नो, खुशी का कहना है कोई डाउट नहीं। अगले सवाल पे चले, चलिए सर।